तो इसकी करते हैं पेस्टिंग, पेस्ट बहुत जादा बढ़ी है, जो फिश डाली भी आप देख सेते हैं कि अच्छी तरह से पकी हुई है, आज मैं आ गया हूँ, स्काई मॉल मलोट, एंड यहां पे एक बहुत ही ज्यादा अच्छी रोल्स की शॉप है, पंजाबी रोल्स स्काई मॉल के अंदर, आप वंडर कर रहे होंगे कि यह लोकेशन कहां पे है, सो लोकेशन मैं आपको बता देता हूँ, लोकेशन है स्काई मॉल, पहली बात तो जो स्काई मॉल की लोकेशन का लिंक है और एड्रेस है, वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिली जाएगा, पर एक बार मैं आपको लोकेशन अपनी तरफ से बता देता हूँ, मलो टू बठिंडा रोड के बिलकुल साइड में है, उपर है स्काई मॉल, जिसमें है पंजाबी रोल्स, अभी मैं अंदर चलता हूँ, ट्राइ करता हूँ इनके रोल्स, आपको देता हूँ एक प्रोपर और ओनस रिव्यू की रोल्स का टेस्ट कैसा है, और मैं रेटिंग भी दूँगा, आउट ओफ 10, एंड मैं आपको इनकी सिटिंग भी दिखा दूँगा, कि सिटिंग कैसी है, और एक बात, कि राजिस्थान से अगर आपने जाना है पतेयाला की तरफ, या आप गंगा नगर व और पहुंच जाए ये रोल्स ट्राइ करने एड पंजाबी रोल्स, तो अभी मैं चलता हूं पंजाबी रोल्स के अंदर, ट्राइ करते हैं इनके रोल्स, तो लेट्स गो, तो अभी चलते हैं पंजाबी रोल्स के अंदर, पहले तो आप ये देख सकते हैं, कि बहुत सी अदर आप यह देख सकते हैं चार से पांच जनों की सिटिंग बाहर भी है एक छोटा सा टेबल लगाया विद चेर्स एंड अभी चलते हैं पंजाबी रोल्स के अंदर तो अंदर आप देख सकते हैं कि बहुत यह खूब सुरत सी प्यारी सी सिटिंग है अदर यहां पर बतलब बारा से पंदरा जने अराम से बैठ सकते हैं और रोल्स इंजॉय कर सकते हैं बाकी यह है पंजाबी रोल्स के ऑनर एंड सर पहली गाल तो सश्रीगाल ते मनलब कर आप यह जिए जेड़े ताटी बेस्ट रोल्स है वो सानुआइट टेस्ट करवाओ ज दिएकते हैं कि रोल्स बनते कैसे हैं फिर करते हैं उनकी टेस्टिंग तो अब हमारे रोल्स ट्यार हो रहे हैं यह है रोल्स का बेस और उधर जा रहा है कि ऑज़े में कि अदे आप देख सकते हैं कि ये मतलब जो इनका data है अंहें लक्षे प्रांठे की तरह त्यार किया होता है कि जो डे अधिक हैं वह बनेand Stop को आप यह देख सकते हैं कि अछी तरह से मुझम प्वाप धिता क्रिस्पी ऑगई है प्राउनिश कलर गोल्ड प्राउन टाइप बहुत बढ़िया कलर आया है एट सारी जो रोटी है वो ऐसी हो रही है क्रिस्पी-क्रिस्पी अभी लगने जा रहा है हमारा एक रोल अब पंडा सीधा ही रोटी के उपर अब बढ़िया टेक्नीक है मैंने इंटरनेट पे काफी देखी है बट रियल में मैं यह ट्रिक पहली बार लेख रहा हूं अब यह एक रोल इन बेकिन अब यह हो चुक्या पूरा मलब क्रिस्पी एक रोल और देख रहे हैं आगे का प्रोसेस यह वाला लग रहा है हमारा जो चांप रोल है यह आ गया चिकन रोब फिलिंग पूरा अच्छे से बढ़िया से की जा रही है अब इसले नमबर पर लगने माला है हमारा एक एंड फिश रोल इसमें फिश का पकोड़ा डाला जा रहा है बहुत बढ़िया लग रहा है अभी आएगी इनकी जो स्पेशल मिंट सोस है एंड अनियन वगएरा इसके उपर यह टमेटो केचप यह सर मिंट सोस बानाते हो इसे स्पेशल में रोल्स का मसाला हुआ रहा हम शेया थेनर शेव श्वाल इसे तो साथ मैं अन्योरी डालना है वह शेया रहा है। जिकन वाले में जिकन वाले में डालतो हुआ है जो जी रोल्स हमारे रैडी है रोल हो रहे हैं और अब करते हैं जाकि इनकी टेस्टिंग तो रोल्स आ गए हैं अब शुरू करते हैं इनकी टेस्टिंग पहले सर से बूज लेते हैं भी कौन-कौन से रोल्स लगाए हैं अपने एक फिश रोल एक फिश रोल एक डबल जिकन रोल है और हमारा स्पेशल अफगानी चांप रोल है ओके तो यह देख सकते हैं डबल एक फ सबसे पहले और करते हैं इनका फिश रोल मेने सुना काभी बार ये पर आप देख सकते हैं तो शुन्द्र बहुत बढ़िया लग रहा ये हैं टेस्ट जो पीस आपर पहली बार खाने वाला मैं फिर अधू पहली बार खानेवालाउ तू करते हैं इसका है इसका येस काषिय इंड आप देख सेते हैं कि जो रोटी अंदर की कितनी ज्यादा क्रिषपी है और एग भी पूरा अच्छे से पका हुआ है तो इसकी कर देख सेते हैं पेस्टिंग सानीज गादी आप देख सकते हैं अच्छी तरह से पकी ही और जो क्रिस्पी ने साना फिस्की पाकोड़ा टाइप मलब बनाई ही है भी ब्रेड करम्स लगा के कुछ जो क्रिषपी फीश है और जो क्रिषपी रोटी है वो काफी बढ़ीया क्रिषपी सा ठेस्ट दे लिया एंड जो इंके मिंट सोस में उसका टेस्ट काफी बढ़ीया है तो ओवर रॉल्स रेडिंग आपको स्क्रीन पे दीखी रही होगी एंड मैंजी काफी अच्छ है यह भी बहुत बढ़िया लग रहा है तो अब करते हैं इसकी टेस्टिंग आप देख सकते हैं कि फ्लेक्स कितने हैं बहुत बढ़िया लग रहा है भी आप देख सकते हैं पूरी फ्लेकी रोटी है तो आप करते हैं इसकी भी टेस्टिंग बाई चाम रों तो लगी निरा प्याली बाद एक नम चिकन रोल वाली फीलिंग आ रही है इतरा बढ़िया तरह से चाम पकी हुई है न जो सौसेज डाली है न इसमें मिन्ट सौस हो गई एक तो स्पेशल बिल्ट सौस एंड बहुत बढ़िया आपस में टेस्ट दे रही है एक दूसरे कर टेस्ट एंड दोरों आप टेस्ट करते हैं मिनका डॉपल चिकन रोल बैचे यह जो डॉपल चिकन रोल है क्रेविं काफी हो रही है पीछे मेरा ब्रदर कैमरा लेके बैटा इसका फेवरेट है तो परने भी उसको चिडा आलों खाने है तो अब ही करते है इसकी टेस्टिंग मैंने यह पहले भी काफी पर खाया हुआ है इसका टेस्ट मुझे बदा इंक्रेडिबल है फिर भी मैं आपके लिए एक बार टेस्ट करके आपको फ्लेवर बता जयता टेंगी सा फ्लेवर भी आ रहा है जो उन्हों ने इतना स्पेशर मसाला डाला वह उसका बहुत बढ़ी अ फ्लेवर आ रहा है इसमें एंड चिकल प्रफेक्टली कूप्ट है ओवर रॉल यह तो मेरा रिव्यू तीनों रोल्स जो सर ने अमें प्रोवाइड की है वो बहुत भी बढ़ी है एंड अभी करते हम रोल्स पे टूटते हैं टूल पड़ते हैं रोल्स पे इनको करते हैं खतम एंड फिर मैं देता हूं आपको एक फाइनल रिव्यू कि अगर आप रोल्स खाना चाहते हो बहुत बढ़िया वाले तो आप पजाबी रोग्स पे आएए कि अगरा है था तो इस फ्रीप ये नियुक्त ऑप जिए लिए अपको स्क्रीन पर एक मुबायल पर भी नमबर पर कॉल करके रोल्स को प्री आणर कर सेके हैं पान्से साथ मिनिट में आपको आणर के आणर आज़ते हैं और आज़ पन्जाबी रोल्स वाग्स पान्माल्स काईपोब रोल्स गाइस मुझनाग। देरार मैनी ओप्षिंस तो चूज फ्रॉम रेटिंग आपको देख देगी होगी पीछे वीडियो में इस वीडियो में इतना ही अच्छे रोज पाले हैं तो जाब भी जोच प्यादेजे अबाइ आपको ना ये लूम इस अच्छे लिडियो में